Hey guys, welcome to my channel, in this video I will start to solve an equation and the equation is mode of x-1-5 का mode greater than equals to 2 and the question is how to solve तो इस equation को solve करने का मतलब है कि हम x की वो possible values बता दें जो इस equation को satisfy कर दे तो हम लोग अब इस equation में दो modulus दिखा रहे हैं तो modulus को हमें सबसे पहले simplify करना है तो अगर हम mode of x-1-5 को capital Y माल लेते हैं ऐसा अगर हम कर लें तो mode of capital Y greater than equal to हमें कुछ ऐसा देखने को मिलेगा और ये हमारे लिए solve करना easy हो जाएगा तो हम लोग देखो इसे कैसे solve कर सकते हैं यहाँ पर मैंने पूरा दिखाया है तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि हम इसको किस तरह से open करेंगे तो जब इस तरीके का कुछ देखने को मिले like mode of capital Y greater than equals to ऐसा कुछ देखने को मिलता है तो यह किस तरीके से open होता है या तो y greater than equals to 2 होगा या फिर y less than equal to minus 2 होगा इसका ये मतलब है साथ ही जाद में आपको बता दूँ कि अगर mode of capital Y less than equal to होता तो फिर क्या होता इसका क्या मतलब होगा कि ये जो mode of Y का मतलब क्या है कि Y का absolute value इसे हम बोलते हैं तो यहाँ पर हमें ये बताया जा रहा है कि अगर ये Y का absolute value ही 2 से छोटा है तो इसका मतलब है कि Y 2 और minus 2 के बीच में रहेगा इसका ये मतलब है तो ये greater than equals to के लिए इस तरह से open होता है कि या तो ये 2 से बड़ा है या बराबर है या फिर minus 2 से छोटा है या बराबर है और less than equals to के लिए क्या condition रहती है कि ये मतलब इसका absolute value या पर 2, 3, 4 कुछ भी हो सकता था तो उसके बीच में ही रहेगा लेकिन या पर हमारे पास greater than की condition है तो यहाँ पर हमें 2 condition देखने को मिलती है तो या तो ये हो सकता है या फिर ये हो सकता है हम दोनोई condition को लेते चलेंगे तो इस तरीके से हमारे पास 2 condition बनी फिर हम इस equation को solve करते है तो mode of x minus 1 ये minus 5 उधर गया plus 5 तो greater than equals 7 बन गया यहाँ पर क्या हुआ mode of x minus 1 less than equals to 3 रह गया फिर यहाँ पर greater than की condition आ गई तो फिर ये फिर 2 part में होगा या तो x minus 1 7 से बड़ा या बराबर होगा या फिर minus 7 से छोटा या बराबर होगा तो इस तरीके से हमने इसको solve कर लिया ओके यहाँ पर less than की condition आ गई इसका मतलब है कि x minus 1 का जो absolute value है वो 3 से कम है इसका मतलब हुआ कि x minus 1 3 से छोटा होगा या बराबर होगा और minus 3 से बड़ा होगा या बराबर होगा तो इस तरीके से हमने अपनी कितनी condition बना ली 1, 2 and 3 ओके इसे हम लोग solve करेंगे कैसे solve कर पाएंगे हम लोग minus 1 इदर जाएगा x greater than equal 8 और यहाँ पर हम लोग लिख पाएंगे यह minus 1 उदर जाएगा x less than equal to minus 6 तो एक condition दो condition और यहाँ पर क्या हो जाएगा यह minus 1 इदर आएगा तो minus 3 plus 1 greater than equals to x और यह minus 1 उदर भी जाएगा greater than equals to 3 plus 1 अच्छा हम इसको अलग-अलग भी solve कर सकते हैं लेकिन यह हमारे लिए ज़्यादा easy होता है वहाँ पर हमारे पास 2 condition बनेगी फिर हमें intersection लेना पड़ेगा तो क्यों न हम ऐसे solve कर लें तो अच्छा method है यह तो यहाँ पर minus 2 और 4 के बीच में यह x रहेगा it means हमें इस तरीके से कुछ लिखने को मिलेगा कि x belongs to minus 2,4 close interval उसी तरीके से यह x less than equal minus 6 है तो इसका मतलब है हम इसको इस तरीके से लिख सकते है x belongs to minus infinity, minus 6 मतलब x की वो सारी values जो minus 6 है या minus 6 से छोटी है similarly, यहाँ पर x की वो सारी values जो 8 है और 8 से बड़ी है तो x belongs to close interval 8, infinity because equality close interval because equality and close interval because equality तो यहाँ पर आप लोग एक point द्यान में रख सकते हो कि inequality में हम लोग कोई भी constant को add और subtract करते हैं तो inequality में कोई change नहीं आता यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि minus 1 में को यह minus 1 को हटाना है तो मैंने पूरी inequality में क्या कि आप plus 1 को add कर दिया तो inequality में कोई change नहीं हुआ लेकिन अगर हम negative से multiply कर दें तो inequality में change आता है तो अभी हमारे पास 3 condition आ चुकी है 1, 2 and 3 तो इन तीनों का हम लोग union लेंगे तो सबसे पहले हम चले कान से थे जब हमारे पास कुछ इस तरीके का function था फिर हमने सबसे पहले उपर ये modulus को हटाया modulus को उठाया तो यहां पर greater की condition थी तो हमरे पास 2 condition आई फिर इन दोनों condition को अलग-अलग हमने solve किया फिर यहां पर greater than की condition थी फिर 2 condition बनी फिर इनको हमने अलग-अलग solve किया इससे हमरे पास ये condition बनी इससे हमार पास ये condition बनी और ये less than वाली condition से हमार पास एक ये condition मिल गई तो तीन condition मिली है तो possible values हमार पास क्या-क्या रहेंगी हम लोग इस तरीके से show कर सकते हैं x belongs to minus infinity, minus 6 close interval union close interval minus 2,4 union close interval 8, infinity thanks for watching, bye